आज बात करेंगे कक्षा नौ समाजिक विज्ञान वार्षिक परीक्षा 2024 के बारे में, और ये जो पेपर होने वाला है वो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले चार से पांच मॉडल पेपर समाजिक विज्ञान के डाले जा चुके हैं चैनल पे, जिनसे आप कमेंट जाकर चेक कर सकते हो। जहां जहां पेपर स्टार्ट हो चुका है वहां के बच्चे कमेंट करने लगे हैं कि सर मेरे में ये चालीस परसेंट फंस गया पूरा का पूरा क्वेश्चन, मेरे में साठ परसेंट, मेरे में अस्सी परसेंट, कोई कह रहा है पूरा का पूरा पेपर ही यही आ गया था सर। तो आप लोग इसको ध्यान से देखिएगा और इससे पहले जितनी भी समाजिक विज्ञान के पेपर डाले गए हैं उनको भी जरूर जाकर चैनल पर ढूंढ के देखिएगा। भाई अगर नहीं देखोगे ना तो आपका घाटा है, क्योंकि मेरा ये जो चैनल है ना पूरे भारत का पहला ऐसा चैनल है जो आपको एक विषय का पांच पांच दस दस मॉडल पेपर देता है और एग्जाम शुरू होने से एक महीने दो महीने पहले से ही पेपर देने लगता है। और यही पेपर देख करके लोग जो पहले कुछ मतलब उनका स्थान नहीं आता था स्कूल में, आज वो फर्स्ट आने लगे हैं। पहला उनको टीचर लोग देखकर घबरा जाते हैं, आश्चर्य में पड़ गए हैं कि बेटा तू तो पढ़ता ही नहीं था, तू कैसे यहाँ पे फर्स्ट आने लगा। तो वो बताते हैं कि सर मैं Shri Ganesh academy चैनल से पढ़ाई करता हूं, वहां पे मॉडल पेपर आता है, हम उसको हल करते हैं, हमारे ज्ञान बढ़ता है और हम पूरे के पूरे प्रश्न को हल कर लेते हैं। ठीक है, ऐसा आप लोग भी कर सकते हैं, बस चैनल के साथ जुड़े रहिए, बेल आइकन को आप पे दबाए रहिए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न है, रूसो कौन था? सबसे पहले रूसो कौन था? तो दोस्तों आपको पता है दार्शनिक था। नेपोलियन की वाटरलू युद्ध में पराजय हुई, कब हुई? 1815 में। ठीक है, देखते रहिए, आंसर देखते रहिए। फ्रांसीसी समाजवादी था, क्या था दोस्तों? यहां पर मैंने जो यहां पर देखा था वो यहां पे लुइजला आया था, बट यहां पे फ्रेडरिक एंगल्स लड़के ने लगाया था, और बट मैंने जो मतलब इंटरनेट में देखा था वो लुइजला आया था। ठीक है, भारतीय वन अधिनियम किस वर्ष बना? तो दोस्तों मैंने जब इंटरनेट में देखा तो उन्नीस सौ बहत्तर आ रहा था, बट यहां पर मैं बीए बीएससी में जब बीए में पढ़ता था तो भूगोल हमारे सर जी पढ़ाते थे, तो उन्होंने अठारह सौ अड़सठ लिखाया था, यानी शायद मेरे को याद नहीं अठारह सौ पैंसठ के अठारह सौ अड़सठ लिखाया था, तो अठारह सौ अड़सठ शायद इंदिरा गांधी की सरकार थी उसमें, तो उन्होंने ही ये सब किया था। तो अठारह सौ अड़सठ आप मान के चलते, अगर यहाँ पर नहीं है तो, नहीं तो आप उन्नीस सौ बहत्तर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, यानी अठारह सौ अड़सठ या उन्नीस सौ बहत्तर। ठीक है, बाकी आप इंटरनेट में देख सकते हो, अपने भूगोल के टीचर्स पता कर लेना। उच्च पर्वती पर पर्वतों पर स्थित विशाल चारागाहों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको कहते हैं बुग्याल। भारत के उत्तर में क्या स्थित है? तो हिमालय पर्वत। ठीक है, हिमालय का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट। गंगा नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो गंगोत्री। भारत की जलवायु है मानसूनी। रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन से। किस देश में प्रत्यक्ष लोकतंत्र को सफलतापूर्वक लागू किया जा सकता जा चुका है? तो दोस्तों स्विट्जरलैंड में। निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा भारत में प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना की गई? 1935 ईस्वी का अधिनियम। ठीक है, नेल्सन मंडेला द्वारा लिखी गई आत्मकथा का क्या नाम है? The long walk to freedom. चीनी संसद का नाम क्या है? राष्ट्रीय जन सम्मेलन। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पांच वर्ष का। उत्पादन के लिए क्या आवश्यक है? तो दोस्तों भूमि भी आवश्यक है, श्रम भी आवश्यक है और पूंजी भी, अर्थात ये सभी।
मानव पूंजी है तो दोस्तों इसमें चारों में मेरे को जो मैंने इंटरनेट में ढूंढा या मैंने जो ढूँढने का प्रयास किया उसमें मेरे को यहाँ पर इकोनॉमिक्स देखने को मिल रहा था, अर्थशास्त्र जिसका मतलब होता है, इकोनॉमिक्स मतलब अपने रोजगार से भी रिलेटेड होता है। तो मेरे को लगता है जो यहाँ पर सही विकल्प होगा वो ये होगा कौशल एवं निहित ज्ञान का स्टॉक। बाकी यहाँ पर रोजगार में संलग्न हो सकता है, बाकी दो तो ये नहीं होने वाले हैं, तो ये वाला दो में से एक होने वाला है, तो ये वाला मेरे को ज्यादा अच्छा लगता है, तो आप देख लीजिएगा, बाकी आप अपने टीचर से पता कर लीजिएगा। राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम कब लागू किया गया? तो ये दोस्तों लागू हुआ 14 नवंबर 2004 को। ऐसे देखिए दो बार 14 नवंबर 2006 छह भी है, तो ध्यान देना है, तारीख आपको याद रहना चाहिए 14 नवंबर 2004 को, नहीं तो या 24 अप्रैल 2004 दे दिया गया है, ठीक है। तो 14 नवंबर 2004, ठीक है। गांव के कितने लोग गरीबी की रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं? तो यहां पर 20 परसेंट, यहां पर 20 परसेंट सही होगा, बट इंटरनेट में जो रियल है वो कितना है, इक्कीस दशमलव नाइन परसेंट, तो यहां पे 22 परसेंट कहीं है नहीं, इसलिए यहां पर 20 परसेंट सही हो जाएगा। सरकार द्वारा न्यूनतम समर्पित कीमत की घोषणा कब की जाती है? तो रबी के फसल के बाद की जाती है दोस्तों। अब यहां पर इसका कोई असर है ही नहीं रबी का फसल का, तो यहां पर ज्यादा से ज्यादा है कि बुआई के मौसम के बाद या बुआई के मौसम से पहले, दो में से एक होने वाला है, तो ये आप देख लीजिएगा इंटरनेट में। वैसे यहां पर मेरे को जो मिला वो है रबी के फसल के साथ साथ, ठीक है। अब आ जाता है खंड बा, जहां पे आपको 80 शब्दों में उत्तर देना है। अक्टूबर क्रांति से क्या अभिप्राय है? तो अक्टूबर क्रांति क्या था, अभिप्राय क्या है, अथवा बुग्याल से क्या अभिप्राय है, बुग्याल के प्रमुख लक्षण लिखिए। तो अभी आपने देखा दोस्तों कि जो पर्वतों का सबसे ऊपरी भाग होता है उसको हम बुग्याल कहते हैं। यहाँ पर आपने देखा कि बुग्याल क्या होता है, उच्च पर्वतों पर स्थित विशाल चारागाहों को कहते हैं। तो बुग्याल आप इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं, बुग्याल वही होता है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद बुग्याल के प्रमुख लक्षण क्या है वो भी लिख सकते हैं। भारत को उपमहाद्वीप की संज्ञा क्यों दी जाती है, इसके दो कारण बताइए। तो भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है दोस्तों, इसका आपको दो कारण लिखना है। अथवा करके नदियों तथा झीलों के कुछ आर्थिक महत्व को बताइए। तो नदियों और झीलों के कुछ आर्थिक महत्व दोस्तों, जैसे पीने का पानी मिल जाता है, ठीक है, बिजली बन जाती है, ठीक है, बिजली बन जाएगा तो क्या होगा, सरकार को पैसा मिल रहा है, ठीक है, ठीक है। कोई कोई है बिस्लेरी का पानी बेच के पैसे कमा ले रहा है, ठीक है, तो आर्थिक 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 रूप से पैसा तो मिल रहा है ना। तो नदियों तथा झीलों के पानी नहीं रहेगा, सूख जाएगा तो मानव जीवन ध्वस्त हो जाएगा। लोकतंत्र के चार गुण लिखिए। तो लोकतंत्र के आपको चार गुण लिखना है। ये जो है ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, देखो बार बार ये आ रहा है, ये क्वेश्चन पिछले मॉडल पेपर दो तीन मैं हल कर रहा हूं, इसमें आ ही रहा है, तो ये क्वेश्चन आपको जरूर ध्यान देना है। चुनाव याचिका पर एक संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो चुनाव याचिका क्या है उसको बारे में बताना है कि चुनाव याचिका क्या होती है, ठीक है। निर्धनता के विभिन्न आयामों को बताइए, निर्धनता के कितने आयाम हैं, ठीक है, गरीबी रेखा के नीचे, गरीबी रेखा के ऊपर, ऐसा कुछ है ना, तो आपको पूरा आयाम बनाना है। अथवा करके भारत में खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जा सकती है, तो भाई यहाँ पे भारत में जो खाद्य सुरक्षा है उसको कैसे सुनिश्चित की जा सकती है, यानी राशन जो है वो सड़े गले ना, जो फसल है वो खराब ना हो, ठीक है, ज्यादा लंबे समय तक अच्छे रहें, ये सब के लिए क्या करना चाहिए आपको यहाँ पर अपना उपाय बताइए और कुछ ना कुछ बताइए।
वर्णनात्मक प्रश्न अब आ जाता है, उत्तर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में देना है। प्रथम है, पहला है, प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय किन कारणों से हुई? तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध पहले आपको बताना है क्या है, कब लड़ा गया, ठीक है, जैसे 1914 में शायद लड़ा गया था, ठीक है। तो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय के क्या कारण थे आपको ये बताना है, ठीक है, कि जर्मनी क्यों हार गया, जर्मनी का तानाशाह कौन था, जर्मनी ने किस पे पहले आक्रमण किया, जर्मनी का मतलब जर्मनी ने किस पर आक्रमण कर दिया कि वो हार गया, ठीक है। तो जहां तक मुझे याद आ रहा है तो वो जापान को हराने की कोशिश कर रहा था, बट जापान को छोड़ करके नहीं अमेरिका को शायद हो रहा था, तो अमेरिका को छोड़ करके बहुत दूर था तो फ्रांस में हमला कर दिया था या रूस पे कर दिया था, तो उसी कारण उसकी पूरी पराजय हो गई थी। ऐसा मुझे, मुझे उतना क्लियर नहीं हूं, याद रखिएगा, मेरी बातों पर विश्वास मत करिएगा, क्यों मैं पहले बोल दे रहा हूं, मैं क्लियर नहीं हूं, मैं थोड़ा थोड़ा आपको याद दिला रहा हूं, शायद ऐसा ही था, ऐसा ही था, ठीक है। अथवा इस कथन को सिद्ध कीजिए कि वन राष्ट्र की निधि है। अब देखो यार, वन राष्ट्र की निधि है, भाई बिल्कुल है, वन नहीं रहेगा तो वायु नहीं होगा, वायु नहीं होगा तो ऑक्सीजन नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं होता तो लोग नहीं रहेंगे, लोग नहीं रहेंगे तो पूरी संसार खत्म हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं राष्ट्र की सबसे बड़ी चीज क्या है, वन है, जिनको हमको बचाना है, पेड़ पौधे हैं जिनको हमको संरक्षित करना है, ठीक है। भारत की स्थिति और विस्तार का वर्णन आपको करना है, अथवा करके भारत में जनसंख्या वृद्धि के कारणों पर प्रकाश डालिए। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि क्यों हो रहा है? तो कोरोना के कारण हो गया भाई, कोरोना के कारण घर से बाहर जब लोग जाएंगे नहीं तो क्या करेंगे, जनसंख्या वृद्धि होगी। बाकी क्या होता है, बाकी बहुत सारे कारण हैं, ठीक है, जैसे आ, अपने आप को असुरक्षित महसूस करना भी जनसंख्या वृद्धि का कारण होता है। जैसे किसी का एक बेटा है, उसका दुश्मन है, उसके पांच बेटे हैं, ठीक है, तो वो क्या सोचेगा कि, कि अगर कभी लड़ाई होगी उसके पांच बेटे हैं, चढ़ लेंगे मारने के लिए द्वार पे, तो मतलब कि हमारे भी पांच बेटे होने चाहिए जिससे पूरी की पूरी लड़ाई कर ले। तो ये जो मानसिकता है वो क्या करती है, जनसंख्या में वृद्धि करवा देती है, ठीक है। लालच होता है, ज्यादा अत्यधिक आकर्षण होता है, ये सभी कारण होते हैं, ठीक है। बाकी आप लोग और लिख लीजिएगा पढ़ लिख के। संविधान से क्या आशय है, हमें संविधान की आवश्यकता क्यों पड़ती है? तो दोस्तों संविधान क्या है, संविधान एक ऐसा नियम होता है जिसके अंदर जिसको सभी को फॉलो करना होता है, वो सब धर्म से भी ऊपर होता है, यानी संविधान हम लोगों के लिए सबसे पहले होता है, तब जाके धर्म होता है। यानी हम लोग कोई भी कार्य करेंगे संविधान का उल्लंघन होगा तो हमको नहीं करना है। जैसे कि हम लोगों को स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, लेकिन हम लोगों को स्वतंत्रता का अधिकार उतने ही करना है जितने में दूसरों को परतंत्रता का आभास ना हो, ठीक है। ऐसा नहीं करना है कि कोई बंदा बैठा है, हम जाकर के आ, उसके सामने बैठ जाएं, ठीक है, कहें भाई मुझे स्वतंत्रता है मैं कहीं भी बैठूं, ठीक है। तो मतलब कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। मान लो वो खाना वाना खा रहा है, आप जाके बैठ गए, ठीक है भाई, तो वो थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। आपकी स्वतंत्रता है ठीक है, लेकिन ऐसी स्वतंत्रता किस काम की जो सामने वाले को परतंत्रता महसूस कर दे, ठीक है। न्यायपालिका किस तरह हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है, ये आपको बताना है। अगर दोस्तों मौलिक अधिकार कितने हैं पहले वो बताना है, एक एक करके वर्णन कर देना है। फिर न्यायपालिका क्या है, न्यायपालिका में हम कैसे याचिका खारिज करते हैं, कैसे हम अपने जो अधिकार के लिए मुकदमा कर सकते हैं, वो कैसे सुनवाई करता है, कैसे न्याय मिलता है, ठीक है, हमारी अधिकार कैसे रक्षा करती है, वो भी आपको करना है। उत्पादन किसे कहते हैं, उत्पादन के विभिन्न साधनों को समझाइए। तो उत्पादन क्या होता है आपको बताना है, उत्पादन कैसे कैसे होता है, विभिन्न साधन आपको बताना है, अथवा करके सार्वजनिक वितरण प्रणाली को स्पष्ट कर देना है, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या होता है, अब यार इसके बाद है मानसिक मानचित्र संबंधी कार्य। यहाँ पर आपको क्या करना है, वह स्थान जहां तुर्की की राजधानी स्थित है, तो आप, आप अगर स्थान का नाम बताएंगे तो आपको आधा नंबर मिलेगा, आधा नंबर आपको मानचित्र में जब आप मतलब कि वो करेंगे, फीड दिखाएंगे तब होगा। दूसरा है वह स्थान जहां शासक लुई सोलहवां था, वह स्थान जहां ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अफ्रीका का वह क्षेत्र जिसे मसाई लैंड कहा जाता है, मार्शल्स कहाँ स्थित है। तो ये पांचों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं मेरे को लगता, क्योंकि आ, इसके पहले जितने भी मॉडल पेपर हल किया था उसमें एक भी नहीं आए हैं। तो फिलहाल यहाँ पर एक दो हैं, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये आपको ध्यान रखना है, और एक मॉरिशस कहाँ स्थित है, और एक क्वेश्चन अफ्रीका से जरूर फंसता है, अफ्रीका महाद्वीप से एक नया क्वेश्चन जरूर फंसता है, इसलिए मानचित्र, मानचित्र से रिलेटेड जितने भी कार्य हैं उसमें अफ्रीका का जितना भी कार्य है वो जरूर देख लेना, ठीक है। अगला आता है निर्देश भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। ये आपको इन लोगों को दर्शाना है। कान्हा नेशनल पार्क को इस तरह दिखाना है, नर्मदा नदी को इस तरह, उत्तर प्रदेश की राजधानी जो लखनऊ है उसको यहाँ पर कहाँ स्थित है उसको इस तरह दिखाना है, राजस्थान के मरुस्थल का नाम इस तरह करना है, गुजरात में स्थित खाड़ी का नाम इस तरह करना है। तो बिल्कुल आप लोग ये सब कर सकते हैं, इसलिए मैंने इसको हल नहीं किया। देखो सब कुछ अगर मैं हल करके दे दूंगा फिर आपका दिमाग संकुचित हो जाएगा, आपका मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, आप अपने तरफ से कुछ नहीं सोचोगे। मैं चाहता हूं कि कुछ कुछ चीजें जो जरूरी हैं वो आपको मैं दिखा दूं, जो जरूरी कम है या जो ज-, या जो आपको खुद से ढूंढना चाहिए वो मैं छोड़ दूं, जिससे आप भी खुद से ढूंढेंगे तो आपका पढ़ने में मन लगेगा और चीजें जल्दी याद होगा। उम्मीद है कि आप हमारे जो, अ, मतलब कि हमारा जो उद्देश्य है उसको समझ पाए होंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।